आज का जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे एंड स्टॉक सिलेक्शन का एक बहुत ही यूनिक मेथड है बीटा वैल्यू के अकॉर्डिंग उस स्टॉक सिलेक्शन के प्रोसेस के ऊपर हम पूरी तरह से फोकस करेंगे और उसको सीखने की कोशिश करेंगे।
एमसीएक्स को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं एंड इसके अंदर ऑलरेडी हमने अपनी एक शॉर्ट पोजीशन बना ली है एंड प्राइस के मूवमेंट्स भी काफ़ी ठीक ठाक और अच्छे मूवमेंट हो रहे हैं। हमने कुछ समय पहले आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था जिसमें प्राइस जब ज़्यादा गैप अप और ज़्यादा गैप डाउन होता है उस वक्त में हम किस तरह से ट्रेड करते हैं, इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छी तरह से समझाया था। सेम कॉन्सेप्ट को यूज़ करके हम आज का एमसीएक्स ट्रेड कर रहे हैं। एक एक चीज़ हम इसके अंदर समझेंगे, बट इससे पहले देख लेते हैं। आज हमने ग्रुप पर एक स्टॉक दिया था आरती इंडस्ट्रीज़ का एंड 861 यहाँ से हमने इसके अंदर शॉर्ट करने के लिए बोल दिया था एंड इस वक्त जो प्राइस की मूवमेंट है एक ठीक ठाक मूवमेंट हमारे लेवल से डाउन साइड की तरफ हो चुकी है एंड वन परसेंट का मूव हम इसके अंदर देखेंगे, जिस जैसे ही वन परसेंट का मूव इसके अंदर का कंप्लीट हो जाएगा हम इस स्टॉक से बाहर निकलने के लिए अपने ग्रुप में बोल देंगे। तो आप TELEGRAM CHANNEL मेरा ज्वाइन कर सकते हो। जैसे कि आज हमने वहाँ पर दिया ना, एक व्यू हमने बता दिया है। कोई भी जो इंपॉर्टेंट लेवल होता है वो लेवल हम मार्क करके वहाँ पर दे देते हैं। कभी कभी जब हमको लगता है कि नहीं आज व्यू बता देना चाहिए तो कभी कभी हम व्यूज उसके अंदर बता देते हैं। अदरवाइज व्यूज जो होते हैं हमारे मैक्सिमम ऑफ द टाइम हम अपने प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL पर अपने मेंबर्स के साथ ही शेयर करते हैं। एंड आरती के अंदर हम वेट कर रहे हैं एट फोर्टी फाइव के थोड़ा सा नीचे प्राइस आएगा तो हम इसको इन्फॉर्म कर देंगे। एंड अब बात करते हैं एमसीएक्स की। तो एमसीएक्स के अंदर आज हमारा व्यू है कि प्राइस को बारह सौ नब्बे रुपए तक मे भी चांस है कि गिरना चाहिए। अब बारी आती है हायर टाइम फ्रेम पर एमसीएक्स को रीड करने की। अब जब हायर टाइम फ्रेम पर हमें रीड करना है तो एज यूजुअल हमें सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट कैंडल चाहिए होगी जिसके बेस पर हम आगे की रीडिंग करेंगे। यहां पर हम देख रहे हैं twenty second of February is my important candle for today's trading session. Third of March की कैंडल ने ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी की कैंडल को अप साइड की तरफ ब्रेक किया। इस कैंडल का ब्रेकआउट ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी ने किया। वापस मंथ की फर्स्ट कैंडल यानी सेकंड ऑफ मार्च की जो, अ, कैंडल थी, प्राइस इसके ऊपर नहीं निकला, उसकी रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। जैसे ही ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी के ऊपर मेरा प्राइस निकला था यहां से, उसके बाद में देखिए क्या हुआ है, जैसे ही प्राइस मेरा मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल की रेंज के ऊपर निकला, वापस देखिए इस हाई पर ही प्राइस ने सपोर्ट लिया था लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी थर्सडे को, कल के दिन में। और आज मार्केट की जो ओपनिंग है वो हमारी इस इंपॉर्टेंट कैंडल की रेंज के अंदर ही हो गई। मतलब फिर से प्राइस हमारा उसी रेंज के अंदर आ गया जिस रेंज को हमारी सेकंड ऑफ मार्च की कैंडल ने ब्रेक किया था अपसाइड की तरफ। अब अगर प्राइस को अपसाइड की तरफ जाना तो क्या करना होगा, हमारी ट्वेंटी सेकंड ऑफ फरवरी के हाई को ब्रेक कर दें। बट प्राइस ने क्या किया है, सपोर्ट्स फाइंड किए हैं एंड सपोर्ट्स बनाने के बाद में उन सपोर्ट्स को ब्रेक किया है डाउन साइड की तरफ। सबसे पहला है गैप डाउन और इस रेंज के अंदर काफ़ी सारी कैंडल्स इसने डिफाइन की हैं, जैसा कि आरती इंडस्ट्रीज के अंदर वो आरती तो वो काफ़ी ठीक उसके मूवमेंट्स देखिए यहाँ पर देख लेते हैं, काफ़ी ठीक मूवमेंट हो रहे हैं।
बट अभी देख रहे हैं हम एम सिक्स को, इसके अंदर इस तरह के कुछ मूवमेंट्स हुए हैं और वापस प्राइस ने डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट कर दी। छोटे छोटे सिग्नल्स होते हैं, छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं, आप रीड करोगे ना बहुत ज़्यादा मज़ा इसके अंदर आपको आएगा। बिकॉज किसी तरह के कोई इंडिकेटर का यूज़ हम नहीं कर रहे हैं, कहीं पर भी हरी और लाल लाइट नहीं जल रही है, कोई क्रॉसओवर नहीं हो रहा है, सिर्फ आपको यहाँ पर अपना दिमाग लगाना है, प्राइस को पढ़ना होगा। ये बेसिक होता है, ये एक तरह से आप बोल सकते हो क्लासिकल मेथड है प्राइस को रीड करने का। अगर एक बार आपने इसको पकड़ना सीख लिया, पढ़ना सीख लिया, तो बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। लेकिन कोई भी कॉन्सेप्ट आप Price Action में लगाओ, अगर आप इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग भी करो, उसमें भी मनी मैनेजमेंट सबसे अहम रोल प्ले करती है। मनी मैनेजमेंट को आप सिरे से नकार नहीं सकते। इतना ध्यान रखिएगा, जो हमने शुरुआत की थी अपनी फाइव हंड्रेड रुपीज़ से की थी, फाइव से हम थाउजेंड, थाउजेंड से टू थाउजेंड, उसके बाद में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और अभी थ्री थाउजेंड रुपीज़ की रिस्क तक हम पहुंचे हैं। और अभी इस रिस्क के साथ हम बहुत दिन तक काम करेंगे। वो हमारे अपने कुछ रूल्स हैं, पर्सनल रूल्स हैं, हम उनको हमेशा फॉलो करते हैं, उसको कभी ब्रेक नहीं करेंगे। और यही सलाह आपको भी देंगे, एक बार आप अपने जो रूल्स बना लोगे उसको फिर कभी ब्रेक नहीं करना। आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पर हम लोगों ने क्या देखा, एक इंपॉर्टेंट कैंडल फाइंड की, प्राइस ने उस रेंज के अंदर आकर के क्लोजिंग दे दी और इस रेंज के बाहर मेरा प्राइस सस्टेन नहीं हो पाया। एंड एक सपोर्ट पॉइंट हमने डिफाइंड किया लोअर टाइम फ्रेम के अंदर और प्राइस के अंदर अपनी एक एंट्री ले ली छोटी सी। तेरह सौ उन्नीस रुपए पैंतीस पैसे पर हमने इसके अंदर अपनी एक एंट्री ली है। एंड स्टॉप लॉस जो हमारे इसके अंदर है तेरह सौ पच्चीस रुपए पर हम अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे, वन थ्री टू फाइव। ये मेरी स्टॉप लॉस के लिए, जिसका कलर चेंज कर देते हैं। एंड लॉग इन करते हैं सबसे पहले अपने टर्मिनल पर, बिकॉज टर्मिनल पर लॉग इन नहीं किए हैं। So espresso log in and position book, position book perfect. इस वक्त प्राइस काफ़ी नीचे आ गया है, ओके, डे लो ब्रेक हो गया है। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चला है three thousand eight hundred rupees के आसपास हम लोग प्रॉफिट में हैं। ऑर्डर बुक देख लेते हैं। ओके, ऑर्डर बुक में देखिए फाइव हंड्रेड क्वांटिटीज़ का ऑर्डर हमने जो एग्जीक्यूट किया तेरह सौ उन्नीस रुपये पैंतीस पैसे पर, सारी क्वांटिटीज हमको वहीं पर मिल गई थी। एंड स्टॉप लॉस जो लगा रखा है तेरह सौ पच्चीस रुपये पर हमारा स्टॉप लॉस लगा है फाइव हंड्रेड क्वांटिटीज़ का। और जो प्रॉफिट है हमारा थोड़ा सा थ्री थाउजेंड रुपीज़ हम लोग प्रॉफिट में है इसके अंदर। सो ट्रेड अपना ये चलने देते हैं। एंड ओवरऑल जो आज की हमारी एनालिसिस है एंड टारगेट्स के लिए हमने बताया कि बारह सौ नब्बे रुपये तक हम वेट करेंगे प्राइस में। बारह सौ नब्बे तक अगर प्राइस आता है तब तक हम इसके अंदर वेट करेंगे यहाँ तक, बिकॉज चांसेस हैं। चांस क्यों है? जैसे कि हाई टाइम फ्रेम पर हमने देखा ना ट्वेंटी सेकंड ऑफ फरवरी की कैंडल को, उसके लो से थोड़ा सा ऊपर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। ट्वेंटी सेकंड के बाद जो हमारी कैंडल बनी है ये वाली कैंडल ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी की, इसके लो से थोड़ा सा ऊपर अगर प्राइस गिरता है तो मे बी यहाँ तक ही गिर सकता है।
हम वेट करते हैं किसी एक अच्छे मूवमेंट का और अच्छी एक्टिविटी का। कोई भी इसके अंदर हम एक्शन लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं, अदरवाइज हमारे रेट चल रहा है। कोई भी इसके अंदर प्रोग्रेस होती तो आपको इन्फॉर्म। अच्छे मूवमेंट्स, जब से एंट्री ली है सिर्फ एक ग्रीन कैंडल बनी है, उसके बाद से लगातार प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिरता चला जा रहा है। बारह सौ सत्तानवे रुपये का प्राइस का चल रहा है एंड अभी का जो प्रॉफिट है हमारा ग्यारह हज़ार, तेरह हज़ार लीजिए, thirteen thousand, fourteen thousand. Movement अच्छे आ रहे हैं। पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, thirteen thousand nine, fourteen thousand four hundred rupees का प्रॉफिट। ये देखिए पूरा का पूरा टारगेट हमारा अचीव हो गया बारह सौ नब्बे। ये इस एक कैंडल का ही मूवमेंट देखिए कितना अच्छा मूवमेंट हुआ है, बारह सौ नब्बे पर प्राइस आ गया है। अब हमें यहाँ से बाहर निकलना है। <laughs> सो, अब यहाँ से बाहर निकलने के लिए एक्टिविटीज़ हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल करते हैं। ऑर्डर बुक में गए, तेरह सौ पच्चीस का स्टॉप लॉस, इसको करते हैं कैंसिल। लीजिए ये कैंसिल हो गया है एंड अब बारी आती है इसके अंदर हमको बाइंग का ऑर्डर लगाने की। सो थर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा है। प्राइस की मूवमेंट डाउन साइड की तरफ है। प्राइस की स्पार्कनेस को देखते हुए हमने अपने टारगेट्स को पाँच रुपये और स्ट्रेच किया है, twelve eighty five point one five. इस वक्त का अपना प्रॉफिट ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो twelve thousand six hundred, sixteen thousand, very good. सारी क्वान्टिटीज निकल गई, पंद्रह हज़ार छः सौ सतहत्तर रुपये के प्रॉफिट में हम लोग पूरी तरह से यहाँ पर अपने जितने टारगेट्स हैं सारे के सारे बुक हो गए और जितनी भी क्वांटिटीज़ हैं सब निकल गई हैं। स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल है, टारगेट्स हमने बुक कर लिए बारह सौ अट्ठाईस रुपये पर। देखिए जो वाओ मूवमेंट देखिए आप। <laughs> अगर रुके होते तो कितना अच्छा मूवमेंट हम लोगों को मिल रहा होता। ट्वेंटी थाउजेंड के करीब हम लोग यहाँ पर बुक कर सकते थे, बट नहीं, ये हो गया है, बट इसकी उम्मीद नहीं थी। मूवमेंट्स देखिए, प्राइस के वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गए तो उसके बाद में वॉल्यूम्स घटने लग गए थे। ये जो मूवमेंट होता है, ये एक जो एक्टिविटी होती है, एक रिवर्सल हमको दर्शाती है कि यहाँ से प्राइस में भी रिवर्स कर सकता है। कोई बात नहीं, हम यहाँ से फुल्ली बाहर हो चुके हैं और जितना भी हमारा टारगेट्स था उससे एक दो रुपये ज़्यादा ही लेकर के निकले। सो अपने लिए एक सेटिस्फाइड प्रॉफिट है। आज का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए एक बहुत अच्छा ट्रेडिंग सेशन रहा हर बार की तरह। फ्राइडे का दिन है, वीकेंड है ये हमारा, सो हमारा वीक का ये लास्ट डेट था। पूरी तरह से एंजॉय कीजिए अपनी इस वीक को एंड नेक्स्ट वीक हम लोग फिर से मिलेंगे। यहाँ पर भी देखिए निफ्टी के जो लेवल्स हमने ड्रॉ करके दिए थे, इन लेवल्स ने भी अच्छा काम किया है। एंड दूसरा ट्रेड जो आरती आप लोगों को दिया था हमने, आरती भी लगातार गिरता चला जा रहा है, बट 845 जो इसके टारगेट्स हैं अभी तक प्राइस टारगेट्स तक नहीं पहुंचा है। सो 845 जैसे ही पहुंचेगा 45.50 वैसे हम आपको इन्फॉर्म करेंगे ग्रुप पर। सो, आप TELEGRAM CHANNEL मेरा देख सकते हैं, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। थैंक यू एंड वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा, बिकॉज ये जो एफर्ट है मेरा अपनी तरफ से हम ये मान के चलते हैं ये एक जेन्युइन एफर्ट होता है।
आपको इस तरह से Price Action को इतना ईजी वे में, इतना सिंपली, इतना एफर्ट के साथ समझाना हमें नहीं लगता कि कोई भी आपको समझाएगा। सो, इसी तरह के जो वीडियोज़ हैं और भी अगर आपको पसंद हैं और भी अगर आप उसको देखना चाहते हो तो चैनल को Subscribe कर सकते हैं। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी मंडे को। कोई भी अच्छा ट्रेड अगर हम एग्जीक्यूट करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन उसके बारे में मिल जाएगी। Thank you, good bye and we will meet again. अभी हम लोग डिस्कशन करते हैं स्टॉक सिलेक्शन के ऊपर। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत आराम से और ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिएगा। वॉल्यूम एंड बीटा वैल्यू, इन दो एलिमेंट्स को यूज करके किस तरह से हम अपने पास एक अच्छी स्टॉक्स की लिस्ट बनाएंगे, किस तरह से एक अच्छा स्टॉक सिलेक्शन हम करेंगे, इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट जो हम काम करेंगे वेबसाइट के ऊपर, एक वेबसाइट हम बताएंगे, उसके ऊपर जाने से पहले उस वेबसाइट के ऊपर थोड़ा सा एक ओवरव्यू ले लीजिए। वहां पर चल करके हमें काम क्या करना होगा। वेबसाइट के ऊपर चलेंगे एंड कुछ फिल्टर्स अप्लाई करेंगे like beta value, volume and stocks. Beta value, कुछ बीटा वॉल्यूम्स। अच्छा, बीटा वैल्यू के बारे में जिनको नहीं मालूम है थोड़ा सा एक ओवरव्यू आप बीटा वैल्यू के बारे में भी ले लीजिए। अब जैसे कि निफ्टी है, बीएमआई हो गया और आपका स्टॉक हो गया। निफ्टी आपका वन पॉइंट मूव किया, स्टॉक आपका वन पॉइंट मूव किया। निफ्टी आपका वन पॉइंट मूव किया, स्टॉक आपका टू पॉइंट मूव किया। निफ्टी डाउन साइड की तरफ जब गिरने की बारी है कि निफ्टी वन पॉइंट गिरा तो स्टॉक भी आपका वन पॉइंट गिर गया। इसी तरह से क्या हुआ कि एक तरह से वोलेटिलिटी को, स्टॉक्स की वोलेटिलिटी को चेक करने के लिए बीटा वैल्यू का यूज किया जाता है। निकालने के बहुत सारे मेथड्स हैं। आपको फुल मंथ की इसकी एनालिसिस करनी होगी, फुल ईयर की, लास्ट पूरे ईयर की मूवमेंट निकालना होगा, फिर निफ्टी के साथ उसको मैच करना होगा। काफ़ी मैथमेटिकल, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस इसके तहत आते हैं अगर आप निकालने जाओगे। हमें ज़रूरत ही नहीं है उसकी। सिंपल सी एक चीज़ करनी है, बहुत सारी वेबसाइट्स आ गई हैं। तो निफ्टी की वैल्यू आप ये समझिएगा कि निफ्टी वन पॉइंट मूव, स्टॉक का one point move, beta value के ऊपर डिपेंड करता है। तो उस स्टॉक की जो बीटा वैल्यू होगी वो वन होगी। अब जैसे कि हमको याद है डॉक्टर रेड्डी है, उसकी बीटा वैल्यू है जीरो पॉइंट टू थ्री या फिर थ्री जीरो से कम है वो, तो उसकी बीटा, बीटा वैल्यू क्या होगी, zero point three zero beta value होगी। अभी हम लोग वेबसाइट पर चलेंगे तो उसको देखने की कोशिश करेंगे। अब इस तरह से जब हम लोग अपने फिल्टर्स को अप्लाई कर देंगे एंड बीटा वैल्यू के बारे में हमको मालूम है, उस वक्त हमारे पास कुछ एक स्टॉक्स निकल करके आ जाएंगे। लाइक हमें क्या करना है उन स्टॉक्स का, हम या तो टॉप फाइव स्टॉक्स ले लें या फिर टॉप टेन। इन स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट में आप ऐड करिए एंड वॉच लिस्ट में ऐड करने के बाद में आपको अगले दिन इन स्टॉक्स को देखने हैं। अब चलते हैं हम लोग वेबसाइट पर। देखिए सबसे पहले हम लोग टिकर टेप ऊपर, जहाँ देखिए हमने ऑलरेडी सर्च कर रखा है एंड टिकर टेप आपको शो हो जाएगा ऊपर। सबसे पहला ही ऑप्शन आपके पास आया है टिकर टेप, इसको क्लिक कर दीजिए। एंड टिकर टेप में सबसे फर्स्ट विंडो आप ओपन करिए, यहाँ पर स्टॉक स्क्रीनर है, जितने भी ऑप्शन हैं सबको छोड़िए, आप और भी अच्छी तरह से आप वेबसाइट को देख सकते हो, चेक कर सकते हो कौन कौन से ऑप्शन है। हो सकता है आपको कोई अच्छा आइडिया हो जाए, स्टॉक डील्स वगैरह हो गई, काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन हैं। एक डेडिकेटेड वीडियो में स्टॉक्स के समय मिलेगा कभी तो टिकर टेप के ऊपर बनाएंगे, बट अभी फोकस करते हैं आज के पॉइंट के ऊपर। स्टॉक स्क्रीनर के ऊपर क्लिक करिए, ओपन होने दीजिए। जितने भी ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं सबको रिमूव मारिए, डिफॉल्ट में जितने भी हैं सबको रिमूव कर दीजिए। अब आपके पास सिर्फ तीन ऑप्शंस बचेंगे, स्टॉक यूनिवर्स, Sector and market cap. Stock universe पर सबसे पहला क्लिक करिए आप एंड निफ्टी 100 को क्लिक कर दीजिए, 100 एंड इसको कर दीजिए क्लोज। अब ऐड फिल्टर्स पर जाइए, यहाँ पर आपको टेक्निकल इंडिकेटर्स का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कीजिए एंड बीटा वैल्यू देखिए आपको यहाँ पर दिख रही होगी। Beta, beta is a measure of companies stock price volatility relative to the market. अभी हमने ये चीज समझाई ना आपको, beta is a measure of companies stock price volatility. Volatility को मापने का या वोलेटिलिटी को काउंट करने के लिए बीटा वैल्यू का यूज किया जाता है और इसी का यूज किया जाता है। बीटा वैल्यू पर आप क्लिक कर दीजिए, कंप्लीट, आप इसको करिए डन। एक और फिल्टर हम इसके अंदर ऐड करेंगे प्राइस एंड वॉल्यूम का, प्राइस एंड वॉल्यूम। इसके बाद आप क्लोज प्राइस पर क्लिक कर दो एंड डन, खत्म। अब एक सिंगल क्लिक आपको करना है और आपके पास स्टॉक्स आ जाएंगे। जैसे कि ये बीटा वैल्यू आप देख रहे हो ना, बीटा पर एक क्लिक कर दीजिए, देखिए आपके पास जितने भी हाई बीटा स्टॉक्स हैं ये सारे के सारे आ गए। अब यहां पर आपको काम क्या करना है, जैसे भी हमने बताया आपको कि या तो टॉप 5 या फिर टॉप 10 इन स्टॉक्स को उठाइए। अगर आप ट्रेड कर सकते हो तो इन स्टॉक्स को उठाओ और उठाने के बाद देखिए इसके अंदर एक छोटी सी चीज़ हम लोग भूल गए, जो वैल्यू हमने डिफाइन करना आपको बताया था कि 500 से ज़्यादा और 8000 से कम, इसको किस तरह से काउंट करेंगे। क्लोज प्राइस में आइए और इसको कर दीजिए 500, हमें 500 से कम नहीं चाहिए, और 500 से लेकर के हम 8000 रुपीज़ तक के स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप क्लिक कर दोगे यहाँ पर कई सारे स्टॉक्स देखिए आपके निकल के आ गए हैं। अब हमने 8000 क्यों नहीं लिया, एक, अ, 8000 से कम क्यों नहीं किया, क्योंकि 8000 की कैटेगरी में अपने पास एक स्टॉक आएगा जो कि होगा लाइक आप मारुति हो गया। अगर आप 8000 से कम कर दोगे तो मारुति आपके हाथ से निकल जाएगा, जबकि मारुति एक अच्छा स्टॉक है, आप उसको पिक करोगे अगर वो इसमें आपके पे आया हो तो अच्छा मूव देता है। इतने सारे स्टॉक्स आपके पास निकल के आ गए। अब बीटा वैल्यू को तो ऑलरेडी हम लोगों ने ज़्यादा कर दिया था, ठीक है। अब देखिए सबसे ऊपर जो आपका स्टॉक आया है वो है इंडसइंड बैंक। टॉप 5 ले लीजिए या फिर टॉप 10 ले लीजिए, जैसी आपकी मर्जी। टॉप 5 लीजिए एंड टॉप 5 में बहुत ज्यादा आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिल जाएंगे। इतने सारे स्टॉक्स आपके पास आ गए। लास्ट में करना क्या है, प्राइस की एनालिसिस करना है, प्राइस को एनालाइज करना है, किस तरह से करना है। जैसे इंडसइंड बैंक है, अब सिंपल सा एक आप एक मेथड लगा दो। अब जैसे इंडसइंड बैंक है, इंडसइंड बैंक को आज के दिन ट्रेड करना है तो सिंपल सा हम लोग क्या करते हैं, कुछ भी नहीं करते हुए सबसे पहला तो काम यही करना होगा ना कि स्टॉक्स के लेवल निकालने, किस लेवल से मैं स्टॉक को ट्रेड करना है ये तो मालूम होना चाहिए। आप चाहें जैसे भी स्टॉक को सिलेक्ट करो, लेकिन लेवल्स को आइडेंटिफाई करने आने चाहिए। अब मान लीजिए आपके पास हाई बीटा स्टॉक आ गया इंडसइंड बैंक, क्या उठा करके आप रेड कैंडल देख करके शॉर्ट कर दोगे? ऐसा तो नहीं करेंगे ना। एक रेंज डिफाइन करेंगे, उस रेंज का वेट करेंगे, कंफर्मेशन लेंगे, ट्रेड करेंगे। सिंपल सिंपल सी चीजें करनी है। अब यहाँ पर इंडसइंड बैंक जैसे मान लीजिए मेरे पास आ गया, अब इंडसइंड बैंक को आप ओपन कर लो। अब इंडसइंड बैंक में कुछ नहीं करते हुए हम सिर्फ क्या करेंगे, 915 का एक स्ट्रेटजी लगा देंगे कि 915 से प्राइस की जो मूवमेंट्स होती हैं वो बहुत हद तक डिराइव हो जाते हैं। जैसे कि प्रीवियस टू प्रीवियस डे में देखिए नाइन फिफ्टीन को हमने मार्क कर लिया, एक अच्छा मूव आपको वहां से मिल जाएगा। ये भी एक काफ़ी अच्छा सिस्टम होता है प्राइस को ट्रेड करने का। इन शॉर्ट सिर्फ ये समझिए कि देखिए यहाँ से हमने मार्क किया, प्राइस के मूवमेंट आपको उसके पास से दिख जाएंगे। अगेन हम क्या करेंगे, अगले दिन अगर हमें ट्रेड करना था, आज ही ट्रेड करना था, तो आप कुछ नहीं करिए, सिर्फ आप नाइन फिफ्टीन को मार्क कर लीजिए। अब अपनी रेंज का हम वेट करेंगे। देखिए उस रेंज पर प्राइस आया है, इसने अपनी एक्टिविटी दिखाई और यहाँ से नीचे गिरी। अब आपको कंफर्मेशन लेने हैं, आप निफ्टी फिफ्टी को देख लो कि जब ये प्राइस हमारा हमारी रेंज पर पहुंचा उस वक्त निफ्टी फिफ्टी क्या कर रहा था। अगर निफ्टी फिफ्टी भी आपको लग रहा है कि उस रेंज पर, जैसे देखिए ये रेंज हमने डिफाइन करके आपको दी थी ड्रॉ करके, उस रेंज पर पहुंचा है प्राइस, पहुंचने के बाद में देखिए इसके अंदर भी कंसोलिडेशन आया, प्राइस ने लो ब्रेक किया दो बजे। यहां पर भी देखिए प्राइस के अंदर दो बजे से एक्टिविटी स्टार्ट हो गई और यहां पर भी स्विंग ब्रेक हो गया। हम लोग अपना एक ट्रेड इनिशिएट कर सकते थे यहाँ से। कोई भी स्टॉक हो, ये अच्छा स्टॉक चलेगा, जो हाई बीटा के स्टॉक्स आपके पास निकल के आएंगे ना, अगले दिन आप इसको ट्रेड करो, बहुत अच्छी तरह से ये स्टॉक काम करेंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ स्टॉक सिलेक्शन के ऊपर आप लोग काफ़ी दिन से बोल रहे थे कि स्टॉक सिलेक्शन की वीडियो, वीडियो ये वीडियो है, अभी इसको देखिए। देखने के बाद में जो स्टॉक्स निकल के आए, मेन काम क्या करना है, स्टॉक की एनालिसिस। इससे पहले भी दो तीन वीडियो हम शेयर कर चुके हैं स्टॉक सिलेक्शन के ऊपर, उसी कड़ी में ये वीडियो है। स्टॉक आप चाहें जैसे भी सिलेक्ट करो, मेन पॉइंट आता है उसको एनालिसिस कैसे करनी है, आपका माइंडसेट क्या है, आपकी साइकोलॉजी कैसे काम कर रही है, टेक्निकल एनालिसिस करने में आप कितने परफेक्ट हो। इतने सारे स्टॉक्स निकल के आए, इसको देखिए क्या लेवल आपका निकल रहा है, उस रेंज के पास में आपको कंफर्मेशंस कैसे मिलनी है, कैसे आपको कंफर्मेशंस लेनी है और स्टॉक को ट्रेड कैसे करना है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए and we will meet again.